यदा यदा हिधर मस्य ग्लानिर भवते भारत अभ्युत्थान मधर मस्य तदात मानं सिजा में हम राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बहनों माताओं वाबंधों संसकार की बाती चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज फागुन अमावस्या के दिन में आपको सुना रहे हूँ गरब गीता बंधों जोगनुष्य भी आज फागुन अमावस्या के दिन गरब गीता को सुनेंगे भग्वान शी क्रिश्न उन पर विशेश क्रिपा करेंगे और उन्हें दोबारा मा के गरब से जनम नहीं लेना पड़ेगा अर्थात उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होगी बंधों पूरन विश्वास सची निष्ठा के साथ गरब गीता को सुने बंधों यदि आपने यूट्यूब चैनल संस्कार की बातें अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने खली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके बोलो कृष्ण भगवान की जय हो भगवान शी कृष्ण का वजन है कि जो प्रानी इस गरब गीता का विचार करता है गरब गीता को सुनता है वह फिर गरब वास में नहीं आता अब जुन बोले है कृष्ण यह प्रानी जो गरब योनी में आता है वह किस दोश के कारण आता है हे प्रभु जब यह जनमता है तब इसको जरा आधिक रोग लगते हैं संसार में आकर दुख भोगता है बुढ़ापे के कश सहता है फिर मृत्यु होती है हे स्वामी वह कौन से करम है जिन के करने से प्रानी जनम मरन से छूट जाता है शी भगवान बोले है अर्जन यह जो मन प्रानी के मन से उतरते नहीं आठों पहर माया के जाल में फसा रहता है इसलिए बारं बार जनमता वांबरता है गरब वास के दुख पाता है अर्जन बोले है शिक्रिष्ण भगवान मन मदमस्त हाती की भाती है उत्रिष्णा इसकी शक्ति है यह मन पांच के वश में है काम क्रोध, लोब, मोह, एहंकार और इन पांचों में भी एहंकार सबसे बली है अतै प्रानी को कौन से यतन करने चाहिए जिन से मन वश में ही रहे शी भगवान बोले है अर्जन यह मन निश्चे हाती की भाती है त्रिष्णा इसकी शक्ति है मन पांच के वश में है एहंकार इ वश में करने को ज्यान रूपी अंकुष कहते हैं एंकार करने से जीवन नरक में पड़ता है अर्जुन बोले हे श्री कृष्ण भगवान कुछ तुम्हारे नाम के लिए वन खंडों में फिरते हैं कुछ वेरागी हुए डोलते हैं कुछ धरम करते हैं अदै इस विश्य में कैसे पता जले कि जो वैश्नव हैं वे कौन है श्री भगवान बोले हे अर्जुन जो मेरे नाम के लिए वनों में फिरते हैं वे सन्यासी कहलाते हैं वे सिर्प जटा बांधते हैं भसम लगाते हैं इन में भक्ति वाप्टेम नहीं है वे एहंकार से ग्रस्त हैं उनके लिए मेरा दर्शन दुल्लब है अर्जुन बोले हे श्री कृष्ण भगवान वे है कौन सा पाप है जिस के कारण किसी की इस्तरी और समय मर जाती है पुत्र मर जाते हैं और किस पाप के कारण व्यक्ति नपुनसक हो जाता है श्री भगवान बोले हे अर्जुन जो किसी से कर्ज लेता है मगर देता नहीं इस पाप से उसकी इस्तरी मरती है जो किसी की द्रोहर को नहीं लोटाते उसके पुत्र मरते हैं जो किसी की सहायता करने का वचन देकर भी समय पर सहायता ना करें वह नपुनसक होता है ये बड़े पाप है अर्जुन बोले हे कृपानिधान किस पाप के कारण मुनुष्य सदारोगी रहता है किस पाप के कारण गधे का जनम पाता है इस्ती तता ठट्टू का जनम प्रानी क किस पाप से प्राप्त होता है श्री भगवान बोले ही अर्जुन जो मनुष्य कन्या दान का मुल्ले लेते हैं पुत्री को बेच देते हैं वे सदा रोगी रहते हैं जो विशे विकार के लिए मदिरा पान करते हैं वे टट्टू का जनम पाते हैं जो जूठी गवाही देते ह वे इस्त्री का जनम पाते हैं जो रसोई बना कर पहले स्वयम खा लेते हैं बाद में परमेश्वर अर्थ दान करते हैं वे बिल्ली और इस्त्री का जनम पाते हैं जो मनुष्य जूटी वस्तु दान करते हैं वे भी इस्त्री का जनम पाते हैं अर्जुन बोले है श्री कृष्ण भगवान इस संसार में जिन मुनुष्यों को आपने धन धन ने दिया है उन्होंने कौन सा पुन्य किया है और जिन मुनुष्यों को आपने उत्तम वहन दिये उन्होंने कौन से पुन्य किये श्री भगवान बोले है अर्जुन जिन्होंने स्वर्न दान किया है उनको उत्तम वहन मिलते हैं जो प्रमेशन निमित कन्या दान करते हैं वे उत्तम पुरुष का जनम पाते हैं अर्जुन बोले है भगवान जिन पुरुषों को आपने सरवांग सुंदर देह दी है उन्होंने कौन कौन सा पुन्य किया है किसी के घर संपत्ति है कोई विद्वान है उन्होंने कौन सा पुन्य किया है कोई कुरूप संपत्ति ही और अज्यानी क्यों है शी भगवान बोले है अर्जुन जिन्होंने अनदान किया है उनका स्वरूप सुंदर है जिन्होंने विद्यादान किया वे विद्वान है जिनोंने संतों की सेवा की वे धनवान और पुत्रवान है अर्जुन बोले हे भगवान प्रानी धन और संसारिक इस्तरी सुख आदिस सुखों के प्रती मोहों क्यों रखता है शी भगवान भोले हे अर्जुन यह अज्ञान है क्योंकि धन इस्तरी आदी सुख नाशवान है केवल मेरी भक्ती का नाश नहीं होता अर्जुन भोले हे भगवान राज पाट किस धरम से मिलते हैं विद्या कौन से धरम से मिलती है शी भगवान बोले हे अर्जुन जो प्रानी शी काशी जी में निशकाम भक्ती से तप करते हैं देहे त्यागते हैं वे राजा होते हैं जो गुरु की सेवा करता है वही विद्वान होता है अरजन बोले है भगवान किसी व्यक्ति को धन अचानक बिना प्रिश्रम से मिलता है तो कोई उसे सारी उमर एकत्र नहीं कर पाता कुछ लोग रोग रहित होते हैं उन्होंने कौन से पुन्य की हैं श्री भगवान बोले ही अर्जुन जिन्होंने गुप्त दान किया है उनको धन अनाया से मिलता है जिन्होंने परमेश्वर का कारे और पराया कारे समारा है वो रोग से रहित होते हैं अर्जुन बोले भगवान किस पाप के करण प्रानी अमली होते हैं और किस पाप से कुष्टी होते हैं शी भगवान बोले ही अर्जुन जो अपने गुरु की इस्तरे से गवन करते हैं वे अमली होते हैं और गुरु से विद्यादान पाकर जो कृतगन हो जाते हैं वे होता है कोई दरिद्री होते हैं किसी को खंड वायू होती है कोई अंधे होते हैं पंगू होते हैं यह किन पापों के प्रिणाम है कुछ इस्त्रियां बाल विद्वा होते हैं तो किस पाप से होती है श्री भगवान बोले है अर्जुन जो सदा क्रोधवान रहते हैं उनको रक यानि इस्त्री को नंगी देखता है गुरू की इस्त्री पर कुद्रिष्ति डालता है जिसने गौ ब्राहमन को लात मारी है जोँ अंधा वड़Y होता है जो इस्त्री अपने पती को छोड़ कर प्राय पुरुशू से संख करती है वह बाल विदवा होती है अर्जुन बोले भगवान हे शी कृष्णर तुम पार ब्रह्म हो तुमको मेरा नमस्कार है पहले मैं आपको संबंधी जानता था पर अप परमेश्वर रूप जानता हूं हे पार ब्रह्म गुरु दिख्षा कैसी होती है कृपा करके मुझे पताए शी भगवान बोले हे अर्जुन तुम धन्य हो तुमहारी माता भी धन्य है जिनके तुम ऐसे पूतर हुए जिसने गुरु दिख्षा पूची बिद्ध्या का गुरु काशी चारो वर्नों का गुरु ब्रहमन ब्रहमन का गुरु सन्यासी उसको कहते है जो सब को त्याकर मुझ मेरम गया हो वह ब्रहमन जगत गुरु है हे अज्जुन यह बात ध्यान दे का सुनने की है गुरू कैसा हो जिसने सब इंद्रियां जीती हो जिसको सबसंसार इश्वर का ही रूप नजर आता हो जिसे कोई मोह ना हो ऐसा गुरू जो परमेश्वर को जानने वाला हो प्रानी गुरू रूप में उसे क्रहन करे जिसकी पुजा सब तरह से करे यर्जुन जो गुरू का भगत है सो मेरा भगत है जो प्रानी गुरू सम्मुक होकर मेरा भजन करते हैं उनका भजन करना सुफल है जो प्रानी गुरू से विमुख है उनको सपत ग्राम मारे का पाप है गुरू से विमुख प्रानी का दर्शन नहीं करना चाहिए जो ग्रहिस्त गुरू से विमुख हो वे चंडाल के समान है जिस जगे मदिरा का भाण हो उस थान का गंगा जल भी अपवित्र होता है इसी तर सूकर गर्दव कांफ यह सब योनियों में से सरप की बड़ी खोटी योनी है इन सब से भी वहमनुष्य खोटा है जो गुरू नहीं बनाता गुरू के बिना गती नहीं होती गुरू हीन प्रानीव अवश्य ही नरक को जाएगा यह अर्जुन जैसे चारों वर्नों को मेरी भक भासटी करनी सेवा करनी योग क्या है यैसे सब नाधियों में गंगा शेष्ट है सब वर्टों में एकाजशी का व्रत शेष्ट है वैसे ही अर्जुन सब सेवाओं से गुरू सेवा उत्तम है गुरु दिख्षा के बिना प्रानी पशुयोनी पाता है गुरु सेवा अश्व मेग यग्य से भी अधिक फलताई है अर्जुन बोले हे शी कृष्ण जे गुरु दिख्षा क्या है शी भगवान बोले हे अर्जुन तुम्हारा जनम धन्य है जो तुमने ये प्रशन किया गुरु दिख्षा दो अक्षर है हरी नाम इन अक्षरों को गुरु कहता है यह चारों वर्णों को जपना शेष्ट है हे अजुन जो गुरु की सेवा करता है वह मेरी सेवा करता है मैं उससे प्रसंद रहता हूं ऐसा मनुष्य चोरासी योनियों से छूट जाता है जनम मरन से रहिद नरक नहीं भोगता जो प्रानी गुरू की सेवा नहीं करता वे साड़े तीन क्रोड वर्ष तक नरक भोगता है जो गुरू की सेवा करता है उसको कई अशुमेग के पुन्ने का फल मिलता है हे अरजुन जो प्रानी हमारे तुमारे समवाद को पढ़ेंगे और सुनेंगे वे गरब के दुख से बचेंगे उनकी चोरासी योनी अर्थात जनम मरन का चकर कट जाएगा इसी कारण इस पार का नाम श्री गरब कीता है श्री कृष्ण भगवान के मुख से इसे अरजुन न उत्तम करम है उसका फल यह है कि नरक की चोरासी से जिव बचा रहता है और भगवान प्रसंद रहते हैं इती श्री गरब गीता बोलो श्री कृष्ण भगवान की जै राधे राधे जै श्री कृष्ण बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेर भी जरूर करें धन्यवाद